हलो एवरिवन वेलकम टू माई चैनल जैमातादी आज मैं आपके साथ नवरात्री पूजा में कलस स्थापना कैसे करें या फिर किसी वी पूजा में आप नारियल के कलस की स्थापना कैसे कर सकते हैं इसका वीडियो शेयर कर रही हूँ उमीद है आपको पसंद आएगा धार में ग्रंतों के अनुशार कलस को सुक्सम्रद्धी और मंगल कामनाओं का प्रतीक माना गया है वहीं कलस के उपर रखे नारियल को भगवान गनेश का भी रूप माना जाता है कलस के मुख में भगवान विश्नु, कंट में महेश और मून में भगवान ब्रह्मा का निवाश माना जाता है इसके साथ ही कलस के मध्य में देवी शक्तियों का निवाश होता है नवरात्री में या फिर किसी भी पूजा में कलस की स्थापना करने से घर में नाकेवर सुक्सम्रिद्धी आती है बलकि सकारात्मक उर्जावी बनी रहती है कलस की स्थापना करने के लिए सबसे पहले हमें एक कलस चाहिए होता है मैंने यापर अपना पीतल का कलश लिया है यदि आपके पास तावे का कलश है तो आप उसका भी प्रयोग कर सकते हैं अगर वो भी नहीं है तो आप मिट्टी का कलश भी मार्केट से ले सकते हैं सबसे पहले हम कलश के मुख पर मॉली बांद लेते हैं कलस के मुख पर मौली को कम से कम तीन वार लपेटना चाहिए, आप पांच वार, साथ वार, नौ वार भी लपेट सकते हैं, इसके साथ ही हमें कलावे में तीन गांठे लगा देनी चाहिए, यहां मैंने तीन गांठे लगा करके मौली को तोड़ लिया है, मौली बांधने के ब तो फ्रेंड्स मैंने याँ पर कलस के सामने भी स्वास्तिक बना रही हूँ, आप चाहें तो कलस के सिर्फ सामने ही स्वास्तिक बना सकते हैं. अब हमें कलस स्थाबना करने से पहले ध्यान रखना चाहिए कि हम जिस भी इस्थान पर कलस स्थाबना कर रहे हैं, जिस भी इस्थान पर या फिर जिस चौकी पर कलस स्थाबना कर रहे हैं, वो इस्थान एकदम स्वच होना चाहिए, हमें उसको सुद्जल से साफ कर लेना चा इस बात का हमें विशेज ध्यान रखना चाहिए। अब हम चोकी पर एक लाल कपड़ विछा लेंगे। चोकी पर हमें डायरेट्ट कलस इसथापना नहीं करनी है। सबसे पहले में उस पर लाल कपड़ा विछा ना चाहिए। उसके बाद हम कलस इसस थापना करेंगे। फ़ाणने के लिए हम अनाज की धेरी बना लेंगे यहाँ मैंने चावल का प्रयोक किया है चावल आसानी से घर में उपलब्द हो जाते हैं इसके अलाबा आप गेहू जोकावी प्रयोक कर सकते हैं चावल से मैं यहां पर अश्टिदलकमल बना रही हूँ यदि आप अश्टिदल कमल नहीं बना पाते हैं तो आप सिंपल चावल की धेरी रख सकते हैं उस पर ही आप कलस की स्थापना कर सकते हैं अब हमने यहाँ पर अश्टिदल कमल बना लिया है और यहाँ पर मैंने माता के नाम की थोड़ी सी रोली छिड़क दी है इसके बाद हम इस पर कलस को स्थापित कर देंगे अब कलस को सबसे पहले सुद्ध जल से भरा जाता है उसके बाद उसमें थोड़ा सा गंगा जल डाला जाता है अब इसके बाद हल्दी की गांट डालेंगे मेरे पास दो छोटी छोटी हल्दी की गांट हैं इसलिए मैं इसमें दो हल्दी की गांट डाल रही हूँ यदि आपके पास बड़ी है तो आप एक डाल सकते हैं यदि आप बड़े कलस की स्थापना कर रहे हैं तो आप 3-4 गांट भी डाल सकते हैं, इसके अलावा कुछ लोग कलस की स्थापना में एक लॉंका जोडा भी प्रयोग करते हैं और इलाइची भी डालते हैं, तो इस तरह से आप कलस की स्थापना कर सकते हैं, कुछ लोगों को दूबगास नहीं मिलती है, कुछ लोगों को इत्र नहीं मिलता है, तो इस तरह से आप कम सामान से भी कलस की स्थापना कर सकते हैं और इनके बिनावी कलस की स्थापना की जा सकती है अब हमने कलस के मुख पर रोली और चंदन की बिंदियां लगा कर उसको सजा लिया है इसके बाद हमने याँ पर असोग के पत्ते लिए हैं कलस के मुख़ लगाने के लिए असोग के पत्ते नहीं है तो आप आम के पत्ते लगाईए पहले तो आम के पत्ते ही लगाए जाते हैं यदि आपको ना उपलब्द हो तो आप असोग के भी लगा सकते हैं अगर वो भी उपलब्द ना हो तो आप पान के पत्ते का भी प्रयोग कर सकते हैं अब हमने याँ पर आम के पत्तों को भी रोली और चंदन से बिंदी रख करके सजा लिया है अब हम आम के पत्तों को कलस के मुख पर लगा देंगे कलस के मुख पर असोक के पत्ते लगा दिये हैं अब हम इस पर चावल से भरी हुई कटोरी रख देंगे कलस के मुख पर चावल से भरी हुई कटोरी या फिर किसी अनाज से भरी हुई कटोरी रखी जाती है इसी तरह से कलस की स्थापना की जाती है अब हम इन पत्तों को थोड़ा सा सेट कर देंगे अब कलस के मुख पर रखने के लिए हमने जटाओ वाला पानी वाला नारियल लिया है इसको हमने मातारानी की चुन्री में लपेट लिया है नारियल पर लपेटने के लिए यदि चुन्री नहीं है तो आप लाल वस्तर का भी प्रेयोग कर सकते हैं इसके बाद नारियल पर कलावल लपेट देंगे अब हमारा नारियल कलस पर रखने के लिए तयार हो गया है नारियल कलस पर रखने से पहले हमें ध्यान रखना चाहिए कि नारियल का मुख हमेशा हमारी तरफ हो यानि कि जो पूजा करता है उसकी तरफ होना चाहिए और नारियल का मुख कौन सा होता है जहां से नारियल तोड़ा जाता है यानि कि नारियल का डंठल जैसे कि आप देख सकते हैं मैं यहाँ पर दिखा रही हूँ इस प्रकार से आपको नारियल की डंठल वाली साइड अपने सामने रखनी चाहिए यदि आप नारियल खड़ा करके रखते हैं तो भी आपको डंठल वाली साइड उपर रखनी है इस बात का आपको विशेश ध्यान रखना चाहिए तो friends ये है आपकी नारेल की डंठल वाली साइड तो friends ये थी हमारी कलसिस थापना की छोटी सी वीडियो उमीद है आपको पसंद आई होगी पसंद आई है तो लाइक करना, शेयर करना हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बेल आइकन को प्रेश करना कमेंट में जैम आता दी अवश्ची लिखना और कमेंट करके ये भी बताना आपको हमारी वीडियो कैसी लगी धन्यवाद जैम आता दी